हमारे साथ हमारे सहयोगी अभिषेक। अभिषेक, क्या क्या पूरी कहानी है, क्या चाहते हैं अरविंद जी, क्या हो जाए तो सब ठीक रहेगा देश में?
देखिए, इन देश, देश के लोगों को ये बात समझ में आ गई कि जब आ, मतलब प्राइम मिनिस्टर के तौर पे, माफ़ करिएगा, एक होम मिनिस्टर के तौर पे अमित शाह ने इतना बड़ा ऑब्जेक्शन किसी माननीय न्यायालय के द्वारा दिए गए फैसले पर एक गृह मंत्री के तौर पे लगाया, चूंकि गृह मंत्रालय का बड़ा हिस्सा न्यायपालिका से जुड़ा हुआ है और गृह मंत्री के कई डिसीजंस और न्यायपालिका के कई डिसीजंस गृह मंत्रालय के भीतर काम करते हैं।
फैसले को लेकर
अमित शाह ने इशारों इशारों में एक सवाल उठा दिया। अब इनकी याचिका लगाई गई तो भाई सुप्रीम कोर्ट के जो सीजीआई हैं उनके पास निवेदन गया कि भाई इस याचिका को जो है तुरंत सुनवाई करिए, क्योंकि आज तो 28 तारीख हो गई और अगर नहीं सुनते आप 2-3 दिन, क्योंकि आज और उसके बाद छुट्टियां भी आ जाएंगी, क्योंकि अभी इनकी 2 को संडे है और 2 को कोर्ट सुनवाई करेगा नहीं, और केजरीवाल के लिए अगर गलती से भी कोर्ट अगर खुल जाए तो फिर लोग सवाल पूछेंगे कि केजरीवाल में ऐसा क्या है।
सुना जाए, बहुत जरूरी मैटर है, दो को उठ जाएंगे, हाँ।
जब कोर्ट के भीतर सुनवाई हो रही थी, इस बात को समझने के लिए सुप्रीम कोर्ट से किस तरीके की चूक हो गई है वो बात समझना बहुत ज़रूरी है। ईडी की तरफ से साल 2017 के मामले की दलील दी गई और दलील में ईडी ने यह कहा प्रकाश भाई कि मुख्तार अंसारी जब चुनाव लड़ रहे थे तो मुख्तार अंसारी की तरफ से पैरोल के लिए अप्लाई किया गया, तो वकील की तरफ से ये कहा गया कि भाई ये चुनाव लड़ रहे हैं और इनको जो है चुनावी मैदान में जाके प्रचार करना है। तो सुप्रीम कोर्ट के बाकायदा टिप्पणी में, हाई कोर्ट की टिप्पणी में ये कहा गया है कि जब भी कोई व्यक्ति जो जेल में है और वो पहले से ही विधानसभा का चुनाव लड़ा हुआ और जीता हुआ है, तो हम उनके चुनाव में जाने, प्रचार करने की आज़ादी या स्वतंत्रता को रोक नहीं सकते। ये मौलिक अधिकार से जोड़ दिया गया। जब इसी केस का मुद्दा arvind kejriwal वाले केस में आया तो जब ईडी की तरफ से जब ये कहा गया कि साहब वो उम्मीदवार थे मुख्तार अंसारी, ये उम्मीदवार भी नहीं है, ये तो पार्टी चलाते हैं और ये बाहर जाकर क्या करेंगे, इसके बावजूद भी जब डिसीजन दिया गया, ये बात थी जिसके बाद अमित शाह ने क्वेश्चन उठाया था।
ये तो उम्मीदवार है भी नहीं,
अब इन्होंने याचिका लगा दी, पूरे देश ने कहा, एक सवाल देश के लोगों ने और उठाया और बड़े पढ़े लिखे विद्वानों ने उठाया, खासतौर से न्यायपालिका को समझने वाले लोगों ने, कि तीस तारीख को ही चुनाव खत्म हो जा रहा था प्रचार, इकतीस के बाद एक भाई अड़तालीस घंटे पहले बंद हो जा रहा है, तो तीस तारीख के बाद इनका सरेंडर तो इकतीस को हो जाना था, इन्हें दो तारीख की डेट क्यों दे गई?
हाँ हो जाना।
इसके पीछे बहुत सी बुद्धिजीवी लोगों का एक तर्क है, पता नहीं वो सही है कि नहीं, दर्शक डिसाइड करेंगे। उनका ये कहना है कि क्या ऐसा भूमिका थी कि दो तारीख तक वेट करते हैं, एग्जिट पोल आ जाएगा, सर, उस उस वक्त देश का माहौल समझ में आ जाएगा, उस तरीके से याचिकाएं लगेंगी, फिर क्या क्या कहानी लोग। लेकिन ये होना नहीं चाहिए प्रकाश भाई, क्योंकि न्यायपालिका पर ये जो क्वेश्चन उठा है ना अभी, ये
अभिषेक एक चीज बताओ कि क्या जैसे arvind kejriwal दस बार ईडी ने समन किया, नौ बार नहीं गए, ऐसे फाड़ के फेंक देते ना ना ये तो गैर कानूनी है, ईडी को ही कहा कि हमने लेटर लिख दिया है ईडी को कि ये गैर कानूनी है।
अब आपका सवाल ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट में भी ऐसा करेंगे?
वही मैं कह रहा हूं,
नहीं कर पाएंगे। देखिए, बीजेपी की जो पॉलिटिक्स है वो जो लोग समझते हैं वो इतना जानते हैं कि बीजेपी पहले धीरे धीरे, पहले एक छींटे, फिर दो छींटे, फिर दाग, फिर बड़ा दाग और फिर पूरी तरह बदनाम।
केजरीवाल को नौ समन जब ईडी ने भेजा, दसवें में उठा कर लिया ईडी, अगर वो सुप्रीम कोर्ट के साथ भी यही करेंगे तो देश की जनता में बीजेपी बहुत ही आसानी से ये एक्सेस दे देगी कि बीजेपी की छोड़ो, ईडी को छोड़ो, ये आदमी जो है सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं मानता। और अगर ये मैसेज चला गया तो देखिए इस देश में दो तरीके के लोगों को बिल्कुल माफ नहीं किया जाता है। सारी कमियां लोग स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन राजनीति में कम से कम दो चीज़ों को नहीं। वो पहला ये कि जो खुद को सिस्टम से बड़ा समझ ले, है ना। दूसरा वो जो जैसे arvind kejriwal है, अपने आप को सिस्टम से बड़ा समझ रहे हैं। दूसरा, अगर राजनीति में रहते हुए किसी ने देश को धोखा दिया है तो उसे देश माफ नहीं करेगा। और arvind kejriwal का भी एनआईए वाला केस खुलने वाला है और वो खुलेगा तो ये, ये मेरे हिसाब से प्रकाश भाई इनको दो तारीख को जेल जाना ही पड़ेगा।
अभिषेक, जैसे
सुप्रीम कोर्ट अगर सुनवाई कर भी लेगा ना तो मुझे नहीं लगता कि वो ये कहेगा कि आप छुट्टी पर हो, क्योंकि आपको आसाराम का केस याद होगा।
मैं आपसे एक चीज समझना चाह रहा हूँ, एक आखिरी चीज समझना,
मैं, मैं जोड़ लेता हूँ इसमें, आसाराम का केस आपको याद होगा। आसाराम ने ना तरह तरह की बीमारियां बताई, बोले साहब मैं बीमार हूँ, मुझे बाहर कर दो, मुझे ये कर दो, मुझे वो कर दो, और दस से बारह याचिकाएं उनके वकील ने अलग अलग टाइम पे लगाई। लेकिन जब साल दो हज़ार तेरह में उन्हें गिरफ्तार किया गया था तो तेरह से पंद्रह के बीच वो ज़्यादा ही परेशान थे कि भाई मेरे को बाहर निकालो। तो उन्होंने अजीब अजीब बीमारियों का नाम लिया, जो मेडिकल, जो मेडिकल मुझे बीमारी का नाम याद नहीं आ रहा है, आ, हाँ, कुछ पेट से जो, हाँ, पेट से जुड़ी एक बीमारी का उन्होंने जिक्र किया, तो हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि इनका जो है इलाज कराइए आप हरिद्वार ले जाकर।
हाँ याद है, याद है, बहुत सारे तो ऐसे बीमारी थे जो आम बोलचाल की भाषा में है भी नहीं।
हरिद्वार भी इलाज उनका नहीं हुआ तो बोले इनको एम्स में भर्ती कराइए, लेकिन कस्टडी में ही रहेंगे, हमारी निगरानी में रहेंगे, इनको हम पैरोल नहीं दे सकते। तो arvind kejriwal कोई बहुत वी वी आई पी अपने आप को समझ सकते हैं, लेकिन न्यायपालिका और संविधान से बड़े नहीं प्रकाश भाई। अगर वो बीमार हैं तो उन्हें बाकायदे सरेंडर करना पड़ेगा और उनका इलाज एम्स में होगा। एम्स से AIIMS via jail, jail via AIIMS, सीधे सीधे शब्दों में मुझे जो लगता है, बाकी आप बताइए।
अभिषेक, इतने बीमार हैं तो फिर चुनाव प्रचार क्यों कर रहे हैं? पहले इलाज होना चाहिए, जांच होनी चाहिए सारी, जो जांच लिख के दिया लिस्ट बना के सुप्रीम कोर्ट को कि ये जांच होना चाहिए। अरे भाई साहब जाइए जांच कराइए, डॉक्टर लाल पैथ लैब बढ़िया लैब है, सारे जांच करता है, या और भी लैब जो पसंद हो वहाँ कराइए। दूसरा एक चीज़ मैं आपको से ये और समझना चाहता हूँ
तो arvind kejriwal गंभीर बीमारी से बीमार नहीं है ना भाई, डी डिहाइड्रेशन हो गया भाई, धूप में गए, बहाना तो यही बनेगा ना कि साहब आपने मेरे को प्रचार के लिए छोड़ा था, अब मैं प्रचार कर रहा था, प्रचार करते करते धूप बहुत ज़्यादा लगी, डिहाइड्रेशन हो गया, पेट में दिक्कत हो गई, खून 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 हमारा पतला हो गया, तमाम तरह की बीमारी अब इंसान गिना देगा।
अभिषेक, एक लास्ट चीज़ मैं आपसे बताना चाहता हूँ। एक टेलीविजन इंटरव्यू में arvind kejriwal बोलते बोलते ये बोल गए, उनके कहने का मतलब ये सार यही था कि हाईकोर्ट ने चूंकि बहुत कठोर टिप्पणियां की हैं दिल्ली सरकार के कंडक्ट पर, arvind kejriwal पर, मनीष सिसोदिया पर, सुप्रीम कोर्ट से इनको अग्रिम जमानत मिली। तो पत्रकार जब उनसे पूछ रहा था तो वो हाईकोर्ट पर काफ़ी नाराज़ लग रहे थे कि आप हाईकोर्ट की क्यों बात कर रहे हो, आप सुप्रीम, मतलब ये कह रहा हूँ कि arvind kejriwal एजेंसीज को ऐसे देखते हैं कि जहां से उनको समर्थन मिल गया वो तो बहुत संवैधानिक काम कर रहा है, लेकिन हाईकोर्ट ने चूंकि दिल्ली सरकार और arvind kejriwal पर टिप्पणियां, कठोर टिप्पणियां की, उसको लेकर काफी नाराज लग रहे थे। तो इस तरह के से सोचते हैं वो एजेंसीज को लेकर। इसलिए मैं कह रहा था कि अगर यही सुप्रीम कोर्ट ये जैसे सुनने को मना कर दिया कि भाई तुरंत तो नहीं सुनेंगे इसको और दो तारीख को ये उठ जाते हैं, तो ये नाराजगी दोहराएंगे वो, क्योंकि वो कह रहे हैं, लगातार कह रहे हैं कि इस देश में न्यायालयों पर भी दबाव बनाया जा रहा है।
इसमें एक चीज़ और है, क्यों क्यों मैं आपको बता रहा हूं, arvind kejriwal और उनके समर्थक, आप दोनों को अपनी आंखें खोलकर एक बार फिर से जस्टिस खन्ना की वो रिपोर्ट आपको पढ़नी चाहिए जो फैसला सुनाते वक्त उन्होंने टिप्पणी की थी। प्रकाश भाई, जिस जज को कटघरे में खड़ा किया जा रहा है ना, उनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने फैसला देते वक्त एक बात का इस, प्रयोग किया था, एक शब्द उन्होंने कहा था कि आप पर लगे आरोप arvind kejriwal जी बेहद गंभीर है, किंतु आपको छोड़ा जाता है अग्रिम जमानत पर।
गंभीर है, हाँ।
तो ये बात तो न्यायालय को भी समझ में आ चुकी है कि भाई आप पे जो आरोप लगे हैं वो कोई आम आरोप नहीं है, बेहद गंभीर आरोप है। और अब देखिए, बात ये है कि जिस जो मतलब एक कहावत है कि भाई ये एक टाइम पे बहुत अच्छा लगा मेरे को कि आदमी वीआरएस ले लेता है और इतने बड़े पद से वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से निकल के वो आ जाते हैं, आम ज़िंदगी जीते हैं, शर्ट बाहर करके रहते हैं और वो दावा किया जाता है कि वो नेता बनना चाहते हैं। लेकिन लेकिन कहा यह भी जाता है ना कि जब इंसान हर एक चीज़ को छोड़ने लगता है, इसका ये मतलब है कि उसका ना तो सिस्टम पे और ना ही इंसानों पे भरोसा होता है। और शायद इसीलिए arvind kejriwal पहले ईडी और बीजेपी पे सवाल पूछते थे, अब Supreme Court और माननीय न्यायालय हाई कोर्ट के ऊपर भी सवाल खड़ा करने लगे हैं। और जो राजनीतिक पंडित हैं वो ये समझ रहे हैं कि arvind kejriwal इस बार जेल में जाएंगे तो शायद उन्हें कभी दोबारा इमोशनल अग्रिम जमानत ना मिले। बाकी आपको क्या लगता है आप ज़रूर बताइएगा।